जो बच्चे यहाँ सीमिल्ज में एडमीशन लेना चाहते हैं, उनकी लिए क्या परक्रिया है? देखे जो भी चात्र यहाँ पर नामांकन के दे आ रहे हैं, यदि उन्होंने बिहार बोट से पढ़ाई की हो, बारवी अपनी या सीवेसी बोट से करी हो, तो वो बिलकुल यहाँ पर अपलाए कर सकते हैं, इसके लिए हम उनका स्वागत करेंगे हमारे कैंपस में, कि वो पहले यहाँ पर पूरी जानकारी ले, पूरी शिक्षन पद्धिती को समझें, उसके बाद एक आट सो रुपए का आप्लिकेशन फॉर्म उनको लेना होगा, जिसके बाद एक एंटरंस एक्जाम हमारा होता है, एंटरंस एक्जाम अगर वो ख्लियर करते हैं, उसके बाद पर्सनल इंटर्व्यू राउंड उसी दिन उनका कंड़क्ट किया जाता है, जो भी चैनित छातर होते हैं, अगर उनका सेलेक्शन हो गया, उनके पास फिर अट्मिशन के लिए कॉल की जाती है, यहाँ मैं एक चीज पश्ट कहना चाहूंगी, एंटरंस एक्जाम जो हमारा होता है, इसमें हम बेसिक बच्चे का माथ्स, बच्चे का इंग्लिश, उसकी रीसनें, आปटिट्वूट ये हम चेक करते हैं, जो हमारा personal interview round होता है, उसमें बच्चे का attitude, क्या बच्चा जो हमारे यहां पर पढ़ाया जाता है, जिस rigorous तरह से पढ़ाया जाता है, क्या उसको वो कोप अप कर सकता है, because it is necessary that the student has to do six to seven hours of classes, attendance is compulsory, so whether that student can take all that strain and do the classes, अगर वो कर सकता है, उसका attitude सही है, तभी उसका चयर सिमज कॉलिज में होता है,